इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड एफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. इपीट्रा 500 टैबलेट एपिलेपसी में दौरे यानि की फिट्स के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली एक एंटी एपिलेप्टिक दवा है. इसे अकेले या अन्य दवाओं के साथ इस्तिमाल किया जा सकता है. जब तक आप इसे लेना जारी रखते हैं, तब तक यह दोरों को रोकने में मदद करता है. इपीट्रा 500 टैबलेट मस्तिश्क में असामान या इलेक्ट्रिकल गतिविधी को संदम्मित करता है. आप इसे खाने के साथ या बिना खाय ले सकते हैं, लेकिन सबसे अधिक लाब प्राप्ट करने के लिए हर दिन इसे एक ही समय पर लेने की कोशिश करें. डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉंस पर निर्भर करेगी. आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक की सलाह देगा. आमतोर पर लंबी अवधी के इलाज के रूप में इसकी सलाह दी जाती है. अगर आपको बहतर महसूस होने लगा है तब भी डॉक्टर की सलाह अनुसार इसका सेवन जारी रखना चाहिए. अगर आप खुराक रोक देते हैं या लेना भूल जाते हैं तो आपको और अधिक खराब दौरे आ सकते हैं. इस दवा के कुछ आम साइड इफेक्ट में चक्कर आना, सिर्दर्द, संक्रमन, जलन, बंधनाग, नींद आना, व्यवहार में बदलाव, आकरामक व्यवहार और भूक में कमी शामिल हैं. पहले कुछ सप्ताह के दौरान साइड इफेक्ट होना सामान्य है और आमतोर पर आपके शरीर को इसकी आदत लगने के बाद यह कम हो जाते हैं. इनमें से अधिकांच साइड इफेक्ट के लिए किसी भी चिकित्सकिये सहायता की आवश्यक्ता नहीं होती है, लेकिन इनमें से कुछ गंभीर हो सकते हैं. इस दवा से इलाज कराने वाले कुछ लोगों को खुद को नुकसान पहुँचाने या मारने के विचार आए हैं. अगर आपके मूड में खराब बदलाव आ रहा हो तो अपने डॉक्टर से बात करें. इसे लेने से पहले, अगर आपको किड्नी से संबंधित कोई समस्या, डिप्रेशन है या आत्महत्या के ख्याल आते हैं, या आप गर्भवती हैं, गर्ब धारन करने की योजना बना रही हैं, या या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए, इस दवा का सेवन करते समय आपका डॉक्टर आपकी किड्नी कारिक्षमता की निगरानी करने के लिए नियमित ब्लड टेस्ट कराने की सलाह दे सकता है, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विड सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकोन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद